Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. I hope आप सभी अपने घर पर होंगे और बिल्कुल सेफ़ होंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कुशन कवर बनाना बता रही हूँ और अगर आपको भी मेरी तरह अपना घर डेकोरेट करना अच्छा लगता है तो आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इस कुशन कवर को बनाने के लिए आपको हाफ मीटर fabric चाहिए होगा और मैंने ये कॉटन का fabric लिया है, आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी fabric ले सकते हैं। मेरे कुशन का size fourteen by fourteen inch है, तो इसलिए मैं fifteen inch by fifteen inch का एक स्क्वायर पीस कट कर लूँगी। एक इंच एक्स्ट्रा हमें लेना है अपने कुशन के साइज़ से। Generally cushion covers standard size में आते हैं, जैसे कि बारह बाय बारह, चौदह बाय चौदह और सोलह बाय सोलह या बीस बाय बीस। आपका जो भी कुशन का साइज़ है उस हिसाब से एक इंच एक्स्ट्रा करके एक स्क्वायर पीस कट कर लीजिए। इस तरीके से मैं इसे मोड़ दूंगी और एक स्क्वायर पीस यहाँ पर कट कर लूँगी और ये बनेगा हमारे कुशन का फ्रंट हिस्सा। अब पिछला हिस्सा कटिंग करेंगे तो पिछले हिस्से के लिए लंबाई तो पंद्रह इंच ही रहेगी, लेकिन चौड़ाई इसकी दस इंच रहेगी और पंद्रह बाय दस इंच के हमें दो पीसेस कट करने हैं यहाँ पे इस तरीके से। अब ये हमारा कुशन कटिंग हो गया। अब इसके ऊपर डिज़ाइन के लिए मैंने ये ब्लू कलर का fabric लिया है। इसकी लंबाई मैंने सिक्सटीन पॉइंट फाइव और चौड़ाई सिक्स पॉइंट फाइव ली है। इसकी लंबाई हमें अपने कुशन कवर से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखनी है। वो मैं आपको स्टिच करते हुए बताऊंगी कि हमें क्यों एक्स्ट्रा रखनी है। तो मैंने दो ब्लू कलर के और दो पिंक कलर के fabric सेम साइज़ के कट कर लिए हैं, क्योंकि मेरे पास ब्लू कलर का कपड़ा थोड़ा कम था। अब सबसे पहले हम बो बनाने के लिए अपनी पट्टियाँ तैयार करेंगे। तो एक पिंक और एक ब्लू कलर का fabric मैं इस तरीके से रख रही हूँ एक दूसरे के ऊपर और अब यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे। इसके दोनों तरफ हमें सिलाई लगानी है, थोड़ा थोड़ा मार्जिन दबा के इस तरीके से। और सिलाई लगाने के बाद हम इसे पलट देंगे। पलट के इसको हम सीधा कर देंगे और सीधा करने के बाद हम इसके दोनों तरफ एक टॉप स्टिच लगाएंगे इस तरीके से। दोनों तरफ टॉप स्टिच लगा देंगे और दोनों की दोनों पट्टियाँ इसी तरीके से हमें रेडी करनी है। और रेडी करने के बाद हम इनको अच्छे से प्रेस कर लेंगे।
अब हमें इसका सेंटर मार्क करना है इस तरीके से। यहाँ पर छोटा सा कट लगाएंगे और दूसरी तरफ भी इसी तरह से दोनों पट्टियों का हम सेंटर मार्क करेंगे। और कुशन के फ्रंट पार्ट में भी हमें इस तरीके से मार्किंग्स लगानी है। ऐसे फोल्ड करेंगे और ऑन फोल्ड वाली साइड पर छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे। अब हमें इस पट्टी का कट अपने कुशन वाले कट के साथ मिलाना है और इसको सिलना है इस तरीके से। यहाँ पर दूसरी पट्टी रखेंगे और इसे स्टिच करेंगे। अब इसे हमें कट नहीं करना है एक्स्ट्रा हिस्से को, इसे इसी तरीके से अंदर को कर देंगे और स्टिच कर देंगे इसे। ये हमने थोड़ा बड़ा इसलिए रखा है क्योंकि हमें बो बनानी है और बो बनाने से थोड़ा सा कपड़ा जो है वो खिंच जाता है और छोटा पड़ जाता है फिर। अब हम पिछले वाले हिस्से को भी तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से एक साइड से कपड़ा फोल्ड करेंगे दोनों पल्लों का और अब हम इन्हें इस तरीके से ओवरलैप करेंगे। ये देखिए, मैंने तकरीबन ढाई इंच का फैब्रिक यानी कि टू पॉइंट फाइव इंच का फैब्रिक इसके नीचे दबा दिया है और सेंटर में एक पिन लगा दी है। ये देखिए इस तरह से। अब जो हमने फ्रंट वाला पल्ला तैयार किया था उसे हम इसके ऊपर रखेंगे और इसके चारों तरफ सिलाई लगाएंगे। देखिए, मैं यहाँ पर सिंगल लेयर यूज़ कर रही हूँ फैब्रिक की, लेकिन अगर आपका कुशन कवर प्रिंटेड है तो आप इसके नीचे एक लाइनिंग ज़रूर लगा लीजिएगा, नहीं तो इसके बीच में से प्रिंट दिखेगा और बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। आप चाहें तो इस कुशन कवर पे क्विल्टिंग भी कर सकते हैं और क्विल्टिंग करने से भी ये बहुत ज़्यादा स्टर्डी और सुंदर लगता है। तो इस तरीके से हम इसको अच्छे से अटैच कर देंगे। और याद रखिएगा कि जहाँ जहाँ पर भी जोड़ है वहाँ पर आपको दो तीन बार मशीन से सिलाई लगानी है ताकि कुशन कवर फटे ना जल्दी। अब एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे इस तरीके से। और अब हमें इस कुशन को पलट कर सीधा करना है। तो सबसे पहले ये पिन निकाल लेंगे और अब इसे पलट देंगे और सीधा कर देंगे। सीधा करते हुए हमें इसके जो चारों कोने हैं उनको किसी नुकीली चीज़ से पुश करना है बाहर की तरफ, ताकि ये अच्छे से शार्प कोने हमारे निकल जाएं।
इस तरीके से चारों कोनों को हम अच्छे से बाहर की तरफ पुश कर देंगे और इस कुशन कवर को हम सीधा कर देंगे। अब ये कुशन कवर तो हमारा ऑलमोस्ट तैयार है। अब हमें इसके ऊपर बो बना, बनानी है यहाँ पर। तो बो बनाने के लिए हम नीचे वाली फैब्रिक की पट्टी सबसे पहले रेडी करेंगे। तो इस तरीके से इसका सेंटर मार्क करेंगे सबसे पहले। इस तरफ से भी हम इसी तरह से एक सेंटर का निशान लगाएंगे और सेंटर में एक क्रीज बना लेंगे। इस तरीके से सेंटर में एक क्रीज बना लेंगे। इस क्रीज के ऊपर हम एक कच्चा टांका करेंगे इस तरीके से। यहाँ पर आप थोड़ा सा मोटा धागा इस्तेमाल कीजिएगा और इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि हमें चुन्नटें बहुत ज़्यादा खींच के टाइट नहीं बनानी, थोड़ी लूज़ लूज़ रखनी है, तभी ये अच्छा लगेगा। बहुत ज़्यादा खींच के इसको टाइट नहीं करना, थोड़ा लूज़ रखना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर रखा है। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि मैंने थोड़ा सा लूज़ ही रखा है इन चुन्नटों को, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं किया है मैंने। अब इसी तरह से हम ऊपर वाले हिस्से पर भी एक बो बना लेंगे। तो इसको भी सेंटर में क्रीज बनाएंगे सबसे पहले और उसके बाद हम सुई से यहाँ पे भी चुन्नटें बना देंगे इस तरीके से। यहाँ पर भी मैंने चुन्नटें बना दी हैं। अब ऊपर वाले बो को कवर करने के लिए हम एक पट्टी तैयार करेंगे। तो इस पट्टी को तैयार करने के लिए मैंने एक छोटा सा फैब्रिक का टुकड़ा तकरीबन साढ़े पाँच इंच लंबा और तीन इंच चौड़ा फ्यूज़ पेपर के साथ चिपका लिया है और अब इसे इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई मैंने लगा दी है यहाँ पे भी, और दूसरी साइड भी सिलाई लगा देंगे। और अब हमें ऊपर वाले हिस्से पर जो हमने बो बनाई है, इस बो को इस पट्टी से रैप करेंगे इस तरीके से और यहाँ से इसको सिल देंगे। अब एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे और इसे अच्छे से हम सेट कर देंगे इस बो के ऊपर।
तो ये देखिए कुशन कवर बन के तैयार हो गया है। अब मैं आपको इसे कुशन के ऊपर लगा के दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने अपने कुशन कवर्स को अच्छे से कुशन्स पर चढ़ा दिया है। दो कलर्स में मैंने ये कुशन्स बनाए हैं। आप अपनी मर्ज़ी के किसी भी फैब्रिक और किसी भी कलर में ये कुशन्स इजीली बना सकते हैं। आप चाहें तो पुराने सलवार कमीज़ में से कपड़ा कट करके भी ये कुशन कवर्स रेडी कर सकते हैं। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप हमें Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और अगर आपको इस तरह के और ट्यूटोरियल्स देखने हैं या कुशन कवर्स के और डिज़ाइंस देखने हैं तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मैं कोशिश करूँगी कि आपके लिए और नए डिज़ाइंस के ट्यूटोरियल्स लेकर आती रहूँ। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.